मई 21 GSTR 3B due date extension को लेकर के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ये ड्यू डेट किसके लिए एक्सटेंड हुई है, कब तक के लिए एक्सटेंड हुई है, सभी डिस्कशन इस वीडियो में करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। दोस्तों, GST पोर्टल पर आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, webinar on recent functionality related to refund deployed on GST portal. तो GST पोर्टल पर काफ़ी सारी नई फंक्शनैलिटी इंट्रोड्यूस की गई है, जिस जैसे कि registrations, returns, advance ruling, payment refund and other miscellaneous topics के अंदर काफ़ी सारी फंक्शनैलिटीज़ आई हैं। रजिस्ट्रेशन में भी आई है, रिटर्न के अंदर भी नई फंक्शनैलिटीज़ आई हैं। तो उन सभी पर जो वेबिनार्स हैं वो कंडक्ट किए जा रहे हैं जीएसटीएन के द्वारा। ये वेबिनार्स हिंदी, तमिल और मराठी तीन लैंग्वेजेस में रहेंगे। इन वेबिनार्स को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनका यूट्यूब लिंक GST पोर्टल पर ही दिया गया है। जब आप ये एडवाइजरी ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे ये यूट्यूब लिंक मिलेगा। इस यूट्यूब लिंक पर जाकर के आप इन वेबिनार्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये टोटली फ्री हैं। तो ये वेबिनार्स के लिंक आपको GST पोर्टल पर ही मिल जाएंगे, आपको लॉगिन करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आप GST पोर्टल पर जाएंगे, न्यूज़ एंड अपडेट सेक्शन में आपको ये न्यूज़ मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं मई 21 GSTR 3B की। तो दोस्तों, सीबीआईसी के अभी जो ट्वीट्स आ रहे हैं उसमें मई 21 GSTR 3B की जो ड्यू डेट है वो 20 जून बता रहे हैं और कह रहे हैं कि 20 जून आपकी ड्यू डेट है, अपनी 3B file कर लीजिए। अब जो कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है वो हो गया है कि GST पोर्टल पर तो हमें जो ड्यू डेट्स दिखाई दे रही हैं वो एक्सटेंडेड ड्यू डेट्स दिखाई दे रही हैं। तो उस कन्फ्यूज़न को भी हम यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं कि GSTR 3B की जो ड्यू डेट्स हैं वो एक्सटेंड हुई हैं या नहीं हुई हैं या कब तक हुई हैं। उससे पहले जो ITC को लेकर के सवाल हैं कि GSTR 3B के अंदर जो ITC है मई महीने में, उसको हम किस तरीके से क्लेम करें, क्या GSTR 2A से लें या 2B से लें या बुक से लें। सबसे बड़ी कन्फ्यूजन ये क्रिएट हो गई है। तो दोस्तों, उसके लिए मैं आपको दिखाती हूँ जो जीएसटीआर कि आपको अपना जो ITC है वो किस तरीके से क्लेम करना है। GSTR 1 की अगर आप ड्यू डेट देखें तो मई 21 के लिए हमारी GSTR 1 की ड्यू डेट एक्सटेंड की गई है 26 जून 2021 तक। तो GSTR 1 की डेट एक्सटेंड कर दी गई है। इसी तरीके से जो IFF फैसिलिटी है, मई 21 के लिए हमारी IFF फैसिलिटी की ड्यू डेट भी एक्सटेंड कर दी गई है 28 जून 2021 तक। तो ये डेट्स तो एक्सटेंड हो चुकी हैं, जबकि 3B की डेट हमारी 20 जून है, लेकिन GSTR 1 और IFF की जो डेट है वो 26 जून और 28 जून है, यानी कि हमारी जो 2B है वो हमारी इन GSTR 1 और IFF की डेट के बाद जनरेट होगी। तो बाद में जनरेट होगी तो हम ITC कैसे क्लेम करें, सबसे बड़ा सवाल ये हो रहा है। तो दोस्तों, मई महीने में आपको एक रिलीफ दिया गया है अप्रैल और मई महीने के लिए कि आप अपना ITC as per books claim कर सकते हैं, सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर क्लेम कर सकते हैं। आपको रूल 36 सब रूल 4 को फॉलो करने की आवश्यकता मई, अप्रैल और मई में नहीं है। लेकिन अप्रैल, मई और जून में आपको क्यूमुलेटिवली जून के अंदर रूल 36 सब रूल 4 अप्लाई करना है। अप्रैल, मई और जून का क्यूमुलेटिवली आपको तीनों महीनों का देखना पड़ेगा। तो ITC की कंफ्यूजन को पहले क्लियर कर लीजिए कि ITC आप सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर एज पर बुक्स भी क्लेम कर सकते हैं। आप रूल 36 सब रूल 4 को इग्नोर कर सकते हैं मई महीने की अपनी GSTR3B के अंदर। तो ITC में किसी तरह की कोई अब परेशानी नहीं है। GSTR1 की मैंने बता दी है आपको 26 जून और IFF की 28 जून। अब चलिए बात कर लेते हैं GSTR3B की ड्यू डेट्स का क्या हुआ। तो दोस्तों GSTR3B की जो मई महीने की ड्यू डेट्स है ना, वो आपको GST पोर्टल पर जब आप लॉगिन कर रहे हैं तो आपको दिखाई दे रही है 5 करोड़ से ज़्यादा वालों को 5 जुलाई और कम वालों को 20 जुलाई। तो ये जो ड्यू डेट है ना, ये ड्यू डेट जो एक्सटेंड हुई है ये केवल और केवल लेट फीस के पर्पज़ से एक्सटेंड की गई है, यानी कि जो आपकी लेट फीस है वो इन एक्सटेंडेड ड्यू डेट्स तक माफ़ है। तो अगर आप अपनी, अगर मान लीजिए आपका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है तो मई महीने की GSTR3B आप 5 जुलाई तक फाइल कर सकते हैं। 5 करोड़ से कम है तो 20 जुलाई तक फाइल कर लीजिए। आपको कोई भी लेट फीस पे नहीं करनी है। तो लेट फीस से तो आपका बचाव हो जाएगा, लेकिन सेकंड जो पॉइंट आता है दिमाग में, क्या इंटरेस्ट से हम बच पाएंगे? लेट फीस से तो हम बच जाएंगे, क्या इंटरेस्ट से हम बच जाएंगे? अगर आपकी टैक्स पेमेंट बनती है तो क्या उस पर लगने वाले इंटरेस्ट से क्या आपका बचाव होगा? तो वो आपको देखना है कि अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है तो इंटरेस्ट से आप नहीं बचोगे। अगर आपका टैक्स बनता है तो इंटरेस्ट से आप नहीं बचोगे। 5 करोड़ से ज़्यादा अगर टर्नओवर है तो पहले 15 दिन के लिए, यानी कि ड्यू डेट आपकी ओरिजिनल ड्यू डेट क्या है, 20 जून, तो 20 जून से पहले 15 दिन के लिए आपको 9% के रेट से इंटरेस्ट देना है और उसके बाद आपका 18% जो है वो लगता रहेगा। इसी तरह अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ से कम है तो 20 जून से पहले 15 दिन आपका नील इंटरेस्ट रहेगा, कोई इंटरेस्ट नहीं देना है। उसके बाद के 15 दिन 9% और उसके बाद 18%। तो इस तरीके से आपको अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। मान लीजिए आपने ड्यू डेट से 20 दिन अपनी GSTR3B late कर दी, तो पहले 15 दिन तो कोई इंटरेस्ट नहीं है, बचे हुए जो 5 दिन हैं उन पे आपको 9% के रेट से इंटरेस्ट देना होगा। तो अभी आपको तय करना है कि आपको अपनी 3B की फाइलिंग कब करनी है। नील रिटर्न है या टैक्स पेबल नहीं है, जहाँ इंटरेस्ट नहीं बनता है, वहाँ तो आप अपनी 3B की फाइलिंग लेट फी वेवर वाली डेट्स तक कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर आपका टैक्स बन रहा है, आपको इंटरेस्ट पे करना है, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रख करके चलना है।
ठीक है। ITC में कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ITC आप अपना हंड्रेड परसेंट भी क्लेम कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है, रिलीफ आपको दिया गया है अप्रैल और मई महीने का। तो आई होप इसके बाद आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। Thank you for watching.